इतिहास में परदेश से पहली बार कोई खिलाडी भारतोलक प्रतियोगिता में देश का प्रतिनीदितित कर रहा है यह कहना है परदेश भारतोलक एसोशेशन के अध्यक्ष परदीप शर्मा का परदीप शर्मा ने बताया कि कल्यान सिंग जिला चमबा की भटियात विधान सवा से है और इस समय परदेश अधियक्ष परदीप शर्मा ने जहां इसका श्रे कल्यान सिंग की मेहनत को बताया वहीं परदेश बेट लिफ्टिंग एस्टेशन के राश्टी सचीव सहदेव यादव को भी दिया उन्होंने कहा कि एक छोटे से परदेश से अंतराश्टी स्तर पर परफॉर्म करना परदेश के लिए गौरव की बात है और उन्हें पूरी उमीद है कि कल्यान सिंग देश के लिए स्वन पदक लेकर लोटेगा कल्यान सिंग ने पटियाला के ट्राइल केम्प में 291 किलो बजन उठाया था और अगर उसका परदेशन इसी परकार रहा तो वे देश की जोली में अवश्य ही पदक डालेगा स्मोवा में जुनियर कॉनवेल जो कि छे जुलाई से होने जारी है उसमें उसका स्लेक्शन हुआ और ये इसका सारा श्रे मैं इंडिन बेड लिफ्टिंग फ्रेडरिशन के महा सचिव श्रिसाय देव यादव जी जिनकी देख रहे हमें इसारी बच्चों कि त्यारी कर रह क्योंकि पिछल दिन जो ट्राइल्स हुए थे पिठे आला मैं मैं भी उसमें इससलिया था तो उसमें उसमें दोस्तों कानवे केजी वेट उठाके रिकॉर्ड मनाया था तो हमें पूरी अंगीद है कि क्लियान सिंग इंडिया के लिए ये मैडल लेकर आएगा और हमाचल के इतियास में ये पहली बार हो रहा है कि क्लियान सिंग जो हम इमाचल का एक डड़का जो है वो भारत करने जारा बेट लिफ्टिंग में इसले साल जो नागपुर में जूनियर नेशनल हुआ उसमें क्लियान सिंग ने स्वाणपद्क इंडिया में जीता था फिर उसका चैन इनका जो है इंडिया कैम में सेलेक्शन हो गई और पिछल साल से इंडिया कैम में है और बहां से उसका सेलेक्शन ट्राइल्स अब स्मोवा के लिए किया गया है हमाचल एक्सप्रेस के लिए नुरपूर से सचिन कुमार की रिपोर्ट झाल एक्सप्रेस के लिए और रिपोर्ट झाल एक्सप्रेस के लिए और रिए एक्सप्रेस प्राइल्स